Classroom based assessment three S A two summative assessment two two thousand twenty two twenty three okay so यहाँ पर हम class 8th maths का फुल क्वेश्चन पेपर देखेंगे। आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल फर्स्ट टाइम आया है चैनल सब्सक्राइब कीजिए, आंसर की के साथ में देखेंगे SA2 का class 8th maths का क्वेश्चन पेपर। ओके, सो यहाँ पर हम क्वेश्चन पेपर देखेंगे क्या क्या क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं। फर्स्ट आप इसकी क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ, फुल pdf डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आपके लिए क्या करना है, इसके लिए गूगल पे आना है, गूगल पे टाइप करना है air F India dot com. Okay, जहाँ पर इसकी pdf आपको प्रोवाइड कर दी गई है। 8th maths से सर्च कर लीजिए, आंसर की की फुल pdf है। To get the product first we should multiply eight by twenty one by, हमें यदि वन चाहिए तो हम एट बाय ट्वेंटी वन में किसका ट्वेंटी वन बाय एट का कर देंगे, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन, एट से एट, तो आंसर वन आ जाएगा, इसलिए twenty one by eight right answer है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, which of the following statement is always true, कौन सा इनमें से सही है, तो वो है B, x plus y upon two is a rational number between x and Y के बीच में rational number. Okay, so third question पे हम बढ़ते हैं। What is the probability of choosing a vowel from the alphabet. Alphabet में से वॉवेल हम निकालेंगे तो क्या प्रोबेबिलिटी होंगी, फाइव बाय ट्वेंटी सिक्स। क्यों? क्योंकि वॉवेल्स कितने होते हैं, फाइव होते हैं, A E I O U, only five vowels होते हैं और ट्वेंटी सिक्स जो होते हैं कॉन्सोनेंट्स वर्ड होते हैं। ठीक है, तो अल्फाबेट्स में से हम इसको चूज कर रहे हैं, तो ये हमारे हो गया right answer five by twenty six. Monthly salary of a person, एक व्यक्ति की मंथली सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड है। So the central angle of the sector representing his expenses on food and house rent on a pie chart is 60 degree. The amount he spends on food and house rent is, हमें पता करना है वो कितना खाने पर और घर पर रेंट पे खर्च करता है, ये हम पता कर लेंगे तो हमारा राइट आंसर निकल जाएगा। ठीक है, सिक्सटी परसेंट होता है ये लगभग उसका यूज़ में, तो हमारा जो आंसर राइट आंसर आएगा two hundred sorry two thousand five hundred इतना खर्च करता है। How many natural number in between five raise to the power of five square and six square के बीच में कितने रैशनल नंबर, कितने नेचुरल नंबर्स है, ठीक है, ये पता करना है, तो कुल मिलाकर दस है। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं वन डिजिट यहाँ पर बताना है क्यूब ट्वेंटी थ्री क्या होगा, तो सेवन। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If one number of Pythagorean triplet is two metre, the other two number, numbers are के क्या होगा, तो एम स्क्वायर प्लस वन और एम स्क्वायर माइनस वन। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। यहाँ पर फाइव एक्स अपॉन थ्री है और यहाँ वैल्यू दी है, तो टू एक्स माइनस सेवन की वैल्यू आ जाएगी five by twenty six, right answer. Okay, value x की निकालना है, इसमें हमें यहाँ पर वैल्यू एक्सप्रेशन दिए three x minus four and two x plus one. सबसे पहले टू एक्स प्लस वन का कर लेंगे, हम is equal to zero. So two x बराबर माइनस वन आ जाएगा, यानी x is equal to minus one by two. So हम यहाँ पर three into minus one by two minus four लग देंगे, माइनस थ्री बाई टू फिर माइनस फोर, तो हम एलसीएम ले लेंगे। ठीक है, सो आपका आंसर निकल जाएगा इसी में, आप इसको वैल्यू को फाइंड आउट कर लीजिएगा फाइव। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर भी यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा, इलेवंथ का आंसर भी हो जाएगा, ट्वेल्थ का आंसर राइट सी, थर्टीन का राइट आंसर एट। ठीक है, उसके बाद हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
इसको सॉल्व कर लीजिए, सी राइट आंसर हो जाएगा आपका। उसके बाद में फोर्टीन में एम आ जाएगा राइट आंसर, ठीक है। फिफ्टीन में आपका ट्वेल्व ए क्यूब और बी सी स्क्वायर, ये राइट आंसर, ठीक है। ब्रीथ दी है, हाइट दी है। फैक्टराइज करना है इसको, फैक्टराइज करेंगे हमारा right answer P minus nineteen और P plus two right answer. Sixteen देख लीजिए, ठीक है। सिक्सटीन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए जो हमने देख लिया है फैक्टराइज, और डी का हो जाएगा यहाँ पर सेवनटीन का, एटीन का राइट आंसर बी और नाइनटीन का राइट आंसर ए, ओके। इसके बाद ट्वेंटी का राइट आंसर सी। ट्वेंटी वन है, उसमें देख लीजिए इसके राइट आंसर्स, आप इनको नोट कर लीजिएगा। ट्वेंटी वन का राइट आंसर डी, ट्वेंटी टू का ए, ट्वेंटी थ्री का सी हो जाएगा, ट्वेंटी फोर का भी सी, और जो ट्वेंटी फाइव है इसका right answer option number C, zero point five. Part B की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। पार्ट बी में यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स से आपको क्वेश्चन है, टू मार्क्स का, रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन्स को, और ट्वेंटी सेवन में भी पिक्चर जो दिख रहा है फोर मार्क्स का है इसमें, ठीक है। फ्रंट में जो दिख रहा है कुछ इसी प्रकार से है। ट्वेंटी एट आपका हो जाएगा, ये ट्वेंटी नाइन आपको सॉल्व करना है, ठीक है। एट मार्क्स का है आपका ट्वेंटी नाइन, और जो लास्ट क्वेश्चन है थर्टी वो ये है, ठीक है। यहाँ पर एक्सपेरिमेंट है बॉटनी में टू डिफरेंट प्लांट्स का, प्लांट ए प्लांट बी को करा है, जो सिमिलर लेबोरेटरी में कंडीशन में है, सेम चीज़ में, उनकी हाइट मेजर करेंगे और जब तीन वीक तक इनको करना है, तीन हफ्ते तक हमने देखा और रिजल्ट क्या निकला उसको शो कर रहा है ग्राफ, ठीक है। प्लांट ए का रिजल्ट क्या निकला, प्लांट बी का, लगभग तीन हफ्तों तक, ठीक है। ये कवर अप किया है, उसके संबंधित फोर क्वेश्चन आपको इसके है सॉल्व करना है, फोर फोर से भी ज़्यादा क्वेश्चन है तो इन सॉल्व करेंगे आप, ठीक है। सो ये class 8th maths का हमने summative assessment S A two C B A three के लिए देखा है हम, class 8th maths का। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल फर्स्ट टाइम आए चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।
अब हम देख लेते हैं आप pdf को कैसे डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले आप गूगल पर आ जाइए, ठीक है, जहाँ पर सर्च करते हो सर्च बटन पर आपको आना है और देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, यहाँ पर टाइप कर लीजिएगा, क्या टाइप करना है, W W dot A R F India dot com eighth class, ठीक है। देखिए यहाँ पर पहले से टाइप किया है तो मैं इसी को क्लिक कर रही हूँ, आप चाहो तो यहाँ पर क्या कर सकते हो, टाइप भी कर सकते हो। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको दिख रहा है तो आप इसी पर क्लिक कर सकते हो, इसमें आपको pdf मिल जाएंगी या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वो भी मिल जाएगी। तो ये जो pdf डाउनलोड करने की प्रोसेस इसमें से आप आगे से डाउनलोड कर सकते हो pdf को, ठीक है।